Hello from the melody team. जैसे ही सिर्फ चार सेकंड का यह वीडियो सोशल मीडिया पर italy के प्रधानमंत्री giorgia meloni की तरफ से आया, हर तरफ छा गया। क्या ट्विटर, क्या फेसबुक और क्या इंस्टाग्राम, हर तरफ इस वीडियो के ही चर्चे होने लगे, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी और giorgia meloni दोनों ही बेहद खुश नजर आ रहे। वैसे ये पहला मौका नहीं जब मेलोनी ने मोदी के साथ सेल्फी ली हो, इससे पहले भी वह ऐसा कर चुकी हैं और इसकी चर्चा सोशल मीडिया में पहले भी खूब रही थी। वहीं प्रधानमंत्री मोदी ने g7 summit में आमंत्रित करने को लेकर भी मेलोनी को धन्यवाद अदा किया। प्रधानमंत्री ने अपने इस दौरे के दौरान कई राष्ट्राध्यक्षों से द्विपक्षीय मुलाकात भी की और चर्चा भी की गई, जिसमें यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लाद जेलेंस्की भी शामिल हैं, उनसे भी उन्होंने बात की। सवाल ये कि melodi team की चर्चा हर तरफ इतनी आखिर है क्यों, क्या है इसके कारण, क्या है मायने? दरअसल आपको बता दें कि भारत और italy के बीच राजनीतिक संबंध उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित हुए और मार्च 2023 में भारत और italy ने अपने संबंधों को सामरिक साझेदारी तक बढ़ा लिया। साल 2022-23 में दोनों देशों के बीच 14.25 बिलियन अमेरिकी डॉलर का द्विपक्षीय व्यापार हुआ, जो ये बताने के लिए काफी है कि दोनों एक दूसरे के लिए कितने अहम हो चुके हैं और कितने अच्छे साझेदार हैं। वर्तमान में परिस्थितियां हैं वो दोनों देशों के बीच संबंधों का एक नया अध्याय है। g7 शिखर सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने अपने समकक्ष मेलोनी के साथ दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय रणनीतिक साझेदारी की प्रगति की समीक्षा भी की है। ऐसा ये माना जा रहा है कि भारत के प्रति italy के मजबूत सहयोग से भारत यूरोप आर्थिक गलियारे में हिंदुस्तान की धमक आने वाले दिनों में और बढ़ने वाली है। pm modi ने दक्षिणी italy के अपुलिया की एक दिवसीय यात्रा के आखिर में शुक्रवार को मेलोनी से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने g7 शिखर सम्मेलन में आमंत्रित करने के लिए italy की प्रधानमंत्री को धन्यवाद भी दिया। विदेश मंत्रालय ने बैठक के बारे में जो विज्ञप्ति जारी की है उसमें यह कहा गया कि नेताओं ने खुले और मुक्त हिंद प्रशांत क्षेत्र के लिए अपने साझा दृष्टिकोण को पूरा करने की प्रतिबद्धता जाहिर की है और भारत पश्चिम एशिया यूरोप आर्थिक गलियारे पर भी चर्चा की गई है। बताएं कि भारत पश्चिम एशिया यूरोप आर्थिक गलियारा यानी कि IMEC परियोजना के तहत सऊदी अरब, भारत, अमेरिका और यूरोप के बीच एक विशाल सड़क रेल मार्ग और पोत परिवहन तंत्र की परिकल्पना की गई है ताकि एशिया, पश्चिम एशिया और पश्चिम के बीच जुड़ाव स्थापित किया जा सके। यहाँ यह जानना जरूरी है कि पिछले साल दिल्ली में G20 शिखर सम्मेलन के दौरान IMEC को आखिरी रूप दिया गया था। वैसे भारत के लिए italy कई कारणों से खास भी है, जिसमें सांस्कृतिक और ऐतिहासिक संबंध, राजनीतिक संबंध, आर्थिक और रणनीतिक फैक्टर भी शामिल है। pm modi ने अपने italy दौरे को लेकर कहा कि उन्हें इस बात की खुशी है कि लगातार तीसरे कार्यकाल में उनकी पहली यात्रा g7 शिखर सम्मेलन के लिए italy की है। प्रधानमंत्री ने यह भी कहा कि भारत ने italy के साथ रणनीतिक साझेदारी को मजबूत करने के लिए हिंद प्रशांत और भूमध्य सागरीय क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए प्रतिबद्धता दोनों देशों ने जाहिर की है। भारत और italy के बीच राजनीतिक संबंध 1947 में बने थे, जिसके बाद पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ तिरपन और 1955 में italy का दौरा भी किया था। इसके बाद दोनों देशों के लीडर्स ने समय-समय पर एक दूसरे के यहाँ दौरों को जारी रखा। हालांकि ये जानना भी जरूरी है कि भारत और italy हमेशा से ही सहज नहीं रहे हैं। 2012 के एनरिक एनरिका लेक्सी मामले को लेकर, अगस्ता वेस्टलैंड मामले को लेकर, हेलीकॉप्टर सौदे को लेकर विवाद दोनों देशों के बीच बना और कड़वाहट भी देखी गई। 2012 में इटालियन मरीन के दो जवानों ने भारतीय मछुआरों को डाकू समझकर गोली मार दी थी। वो मामला भी दोनों देशों के बीच काफी तल्खी की एक बड़ी वजह बना रहा था। लेकिन अब एक बार फिर से दोनों देश एक साथ कई मंचों पर नजर भी आ रहे हैं और पूरी दुनिया को यह संदेश दिया जा रहा है कि पुरानी कड़वाहट को भुलाकर भारत और italy अब एक साथ हैं। दरअसल italy और भारत के बीच मजबूत आर्थिक साझेदारी है। pm modi की इस यात्रा से इसमें और इजाफा होने की पूरी संभावना है। italy में भारतीय निवेश लगभग 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर होने का अनुमान भी जताया गया है। बता दें कि भारत में 700 से ज्यादा इतालवी कंपनियां हैं, जिसमें करीब 60,000, अ, के करीब लोगों को रोजगार मिलता है और कुल कारोबार की बात करें तो 9.7 बिलियन यूरो है। भारत में काम करने वाली प्रमुख इतालवी कंपनियों की बात करें तो फेरेरो, फिएट, CNH और परफेटी इसमें शामिल हैं। कुल मिलाकर कहा जाए तो pm modi के italy दौरे और giorgia meloni के साथ द्विपक्षीय जो बातचीत हुई है, इससे व्यापार के क्षेत्र में दोनों देशों के बीच व्यापार के क्षेत्र में तेजी आने की उम्मीद भी जताई गई है।